Hello guys, welcome back electrical and job information. So आज हम आपको दिखाने वाले हैं AMPERE कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। ये AMPERE, AMPERE को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, तो वो आज हम आपको दिखाएंगे। उससे पहले हम ये बोलना चाहते हैं कि हमारे चैनल को subscribe कीजिए और like, comment और share कीजिए, क्योंकि आपके लाइक से ही मुझे वीडियो बनाने में बहुत मोटिवेट मिलता है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हमारे जो लोड होता है, टू टाइप्स का लोड होता है, ठीक है। एक तो है एसी और दूसरा होता है डीसी, ठीक है। तो एसी पे क्या होता है और डीसी पे कैसे होता है ये दिखाएंगे। तो डीसी पे आपको AMPERE निकालना है तो क्या करेंगे, तो इसका एक फार्मूला है वो दिखाता हूँ, I equal to W by V. तो ये आई से क्या होता है, आई से होता है करंट जिसका यूनिट है AMPERE, और डब्लू से क्या होता है हमारा वाट, ओके, और we for है वोल्टेज। तो सपोज़ ये डीसी पे कैसे हम AMPERE को निकालेंगे, तो सपोज़ आप मान के चलिए ये जो डब्लू बाई we है, तो हमारे पास कितना लोड है, 1000 वाट है सपोज़ आप मान के चलिए, और वोल्टेज कितना है, 250 वोल्टेज है। तो इसका जो AMPERE आएगा कितना आएगा, 4 AMPERE, ठीक है, ये आप मान के चलिए। तो ये चला गया आपका डीसी का AMPERE, ओके। आप आपको एसी का AMPERE कैसे निकलते हैं वो बोलूँगा। तो अब ये आ जाएगा एसी पे। तो एसी का जो, एसी का भी टू पार्ट होता है, एक तो होता है सिंगल फेस, ठीक है, और दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है थ्री फेस। तो पहले हम आपको सिंगल फेस दिखाएंगे, सिंगल फेस पे आप AMPERE कैसे निकालोगे, ठीक है। तो सिंगल फेस पे जो यही सेम फार्मूला है, तो इसका थोड़ा सा इधर मल्टीप्लाई करना होता है। क्या मल्टीप्लाई होता है, ये वोल्टेज के साथ आपका पावर फैक्टर, मतलब ये आपका कॉस फाई, ठीक है। तो आप मान के चलिए इधर वाई वाट है 400 वाट है, और वोल्टेज सिंगल फेस पे तो 230 होता है, ठीक है। और हमारा जो कॉस फाई मतलब जो पावर फैक्टर होता है वो हमारे होम पे कितना पावर फैक्टर होता है, 0.8, या हम लोग मान के चलते हैं। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद कितना AMPERE आता है, 1.39 AMPERE आता है, ठीक है।
ठीक है।
आप लोग कैलकुलेट कर लेना, तो इसका ये आता है। तो इसके बाद हम दिखाएंगे थ्री फेस पे कैसे AMPERE को निकलते हैं, ठीक है। तो थ्री फेस पे भी सेम फार्मूला है, I equal to W by V, लेकिन जो ये थ्री फेस है तो इसको वोल्टेज के साथ क्या करना है, रूट थ्री मल्टीप्लाई करना है, और पावर फैक्टर तो आपको मल्टीप्लाई करना ही होगा। तो इधर हो गया कॉस फाइव। तो ये भी आप मान के चलिए इसका 600 वाट है, ठीक है। अब थ्री फेस है तो वोल्टेज कितना आएगा, वोल्टेज तो आपको 400 वोल्ट ही आएगा, और रूट थ्री का मान क्या होता है 1.732, और ये जो कॉस फाई है मतलब थ्री फेस है तो इंडस्ट्री लोड ही होगा। तो इंडस्ट्री पे हम आ, कितना पावर फैक्टर मान के चलते हैं? ज़ीरो पॉइंट नाइन।
तो थ्री फेस पे कैलकुलेट है।
कैलकुलेट करने के बाद इसका जो रिजल्ट आया है वो है two point double three ampere. तो इसी बात पे वीडियो को एक लाइक कीजिए और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। और अभी तो लॉकडाउन चल रहा है, मतलब आप लोग घर में रहना और सेफ रहना, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपको धन्यवाद।